Hello everyone, welcome back to Little Explorers. आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे NCERT class eighth Hindi बसंत भाग थ्री चैप्टर नंबर फोर दीवानों की हस्ती के प्रश्नों के उत्तर। ये एक पोयम है। सबसे पहले इस कविता को हम पढ़ेंगे और उसके बाद इस चैप्टर के प्रश्नों के उत्तर को हम सीखेंगे और जानेंगे। दीवानों की हस्ती, हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले। मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। आए बनकर उल्लास अभी, आँसू बनकर बह चले अभी। सब कहते ही रह गए, अरे तुम कैसे आए कहाँ चले, किस ओर चले यह मत पूछो, चलना है बस इसीलिए चले। जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। दो बात कही दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए, छककर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। ये है कविता। और अब प्रश्न नंबर एक, कवि ने अपने आने को उल्लास और जाने को आँसू बनकर बह जाना क्यों कहा है? उत्तर, कवि बेफिक्री भरा जीवन जीने वाला व्यक्ति है। कवि ने अपने आने को उल्लास इसीलिए कहा है क्योंकि जहाँ भी वह जाता है मस्ती का आलम लेकर जाता है। उससे मिलकर लोगों के मन प्रसन्न हो जाते हैं, पर जब वह उस स्थान को छोड़कर आगे जाता है तब उसे तथा वहाँ के लोगों को दुख होता है। विदाई के क्षणों में उसकी आँखों में आँसू बह निकलते हैं। प्रश्न नंबर दो, भिखमंगों की दुनिया में बेरोक प्यार लुटाने वाला कवि ऐसा क्यों कहता है कि वह अपने हृदय पर असफलता का एक निशान भार की तरह लेकर जा रहा है? क्या वह निराश है या प्रसन्न है? उत्तर, यहाँ भिखमंगों की दुनिया से कवि का आशय है कि दुनिया केवल लेना जानती है, देना नहीं। कवि ने भी इस दुनिया को प्यार दिया, पर इसके बदले में उसे वह प्यार नहीं मिला जिसकी वह आशा करता है। कवि निराश है, वह समझता है कि प्यार और खुशियाँ लोगों के जीवन में भरने में असफल रहा। दुनिया अभी भी सांसारिक विषयों में उलझी हुई है। इससे लगता है कि कवि निराश है। प्रश्न तीन, कविता में ऐसी कौन सी बात है जो आपको सबसे अच्छी लगी? उत्तर, कविता में कवि का जीवन के प्रति दृष्टिकोण अच्छा लगा। कवि कहते हैं कि हम सबके सुख दुख एक हैं तथा हमें एक साथ ही इन सुखों और दुखों को भोगना पड़ता है। हमें दोनों परिस्थितियों का सामना समान भाव से करना चाहिए। ऐसी दृष्टिकोण रखने वाला व्यक्ति ही सुखी रह सकता है। विशेष तौर पर इसमें बेफिक्र और मस्त जीवन जीते हुए दूसरों की खुशियों का भी ध्यान रखने का संदेश दे दिया गया है। भाषा की बात, प्रश्न नंबर चार, संतुष्टि के लिए कवि ने छक्कर, जी भरकर और खुलकर जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया है, प्रयोग किया है। इसी भाव को व्यक्त करने वाले कुछ और शब्द सोचकर लिखिए, जैसे हंसकर, गाकर। उत्तर, खींचकर, पीकर, मुस्कुराकर, देकर, मस्त होकर, सरोवर, सराबोर होकर। ये इस चैप्टर के प्रश्नों के उत्तर हैं। आशा है आपको इससे मदद मिली होगी। Thank you for watching. Do like, share and subscribe for upcoming videos. Do subscribe, stay connected with Little Explorers. Thank you so much.